Hey guys, I welcome you all to G S N law. इसी साल जनवरी में एक केस को डिसाइड करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि sale deed का रजिस्ट्रेशन होने के वक्त दोनों पार्टीज की प्रेजेंस जरूरी नहीं है। जानेंगे सारा मुद्दा क्या है और रजिस्ट्रेशन एक्ट के रेलेवेंट प्रोविजंस को देखेंगे। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप हमसे in different social media platforms पे जुड़ सकते हैं और यदि आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे Quora पे पूछ सकते हैं। हमेशा की तरह सबसे पहले जानते हैं केस के कुछ डिटेल्स के बारे में। केस का नाम है एच पी पुट्टास्वामी वर्सेस थिम्मम्मा और ये केस चौबीस जनवरी दो हज़ार बीस को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा डिसाइड किया गया था। इस केस में प्रॉपर्टी इन क्वेश्चन चार हज़ार स्क्वायर फीट की लैंड थी जो कि स्टेट ऑफ कर्नाटका में विलेज शिफ्टिंग स्कीम के अंतर्गत वी नाथेगौड़ा को अलॉट की गई थी। अब यहाँ पर प्लेंटिफ के हिसाब से दस अप्रैल उन्नीस सौ इक्यासी को प्लेंटिफ और जो वी नाथगौड़ा के सन थे, इन लोगों के बीच में अग्रीमेंट हुआ for the execution of sale deed और उसके बाद अट्ठाईस मई उन्नीस सौ इक्यासी को ये sale deed एग्जीक्यूट हो गई। यहाँ पर प्लेंटिफ ने जो ओरिजिनल अलॉटी के बेटे थे उनको डिफेंडेंट नंबर वन बनाया। फिर यहाँ पर सेकंड डिफेंडेंट भी थे, इन्होंने प्रॉपर्टी इन क्वेश्चन पे क्लेम किया और इनके पास भी एक sale deed थी जिसके हिसाब से जो लैंड थी वो इनकी थी। सेकंड डिफेंडेंट का नाम मचेगौड़ा था। प्लेंटिफ ने इकतीस मार्च उन्नीस सौ नवासी को सूट फाइल कर दिया प्रेइंग फॉर परमानेंट इंजंक्शन। और प्लेंटिफ का यह भी कहना था कि ये जो सेकंड डिफेंडेंट हैं जो क्लेम कर रहे हैं प्रॉपर्टी पे, इनके sale deed के समय पर ये खुद वहां पर प्रेजेंट नहीं थे।
registration
साथ ही साथ प्लेंटिफ ने यह भी बताया कि इनिशियली वो यहाँ पर टेनेंट थे इस प्रॉपर्टी पे और बाद में उन्होंने इस प्रॉपर्टी को खरीद लिया। अब ट्रायल कोर्ट ने प्लेंटिफ के पक्ष में अपना डिसीजन दिया और ये कहा कि जो मचेगौड़ा जी की sale deed है जिसके थ्रू वो क्लेम कर रहे हैं प्रॉपर्टी के ऊपर, वो जेन्युइन नहीं है एंड एज अ परचेजर वो वहां पर प्रेजेंट भी नहीं थे जब उनकी sale deed हो रही थी।
registration
अब ये जो मंचेगौड़ा थे इनकी तो डेथ हो गई, बट इनके लीगल रिप्रेजेंटेटिव्स ने सेक्शन हंड्रेड ऑफ सी पी सी के अंतर्गत अपील फाइल की हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट के डिसीजन को पलट दिया और ये कहा कि जब sale deed का हो रहा हो तब ये जरूरी नहीं है कि परचेजर वहां पर प्रेजेंट हो before the sub registrar.
registration
High court ने यह भी कहा कि ट्रायल कोर्ट ने सेक्शन बत्तीस ऑफ रजिस्ट्रेशन एक्ट को नहीं कंसिडर किया। तो अब हम देखते हैं कि ये सेक्शन बत्तीस कहता क्या है। सेक्शन बत्तीस ऑफ registration act nineteen oh eight उन लोगों के विषय में बात करता है जो कि प्रेजेंट होने चाहिए at the time of registration of a document. यहाँ पर सबसे पहले तो तीन सेक्शंस के एक्सेप्शन दे दिए गए हैं, सेक्शन इकतीस, अठासी और नवासी, इन तीनों को आप देख लीजिएगा। आगे इस सेक्शन में कहा गया है कि कोई भी डॉक्यूमेंट जो कि इस एक्ट के अंडर में रजिस्टर हो रहा है, चाहे उसका रजिस्ट्रेशन कंपलसरी हो या फिर ना हो, उस डॉक्यूमेंट के रजिस्ट्रेशन के वक्त ये लोग प्रेजेंट करेंगे डॉक्यूमेंट को बिफोर the registration office. इसमें सबसे पहले है वो व्यक्ति जो डॉक्यूमेंट को एग्जीक्यूट कर रहे हों, सेकंड है एग्जीक्यूटिव पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव या फिर जिस पर्सन को असाइन किया गया है इस कार्य के लिए, लास्टली एग्जीक्यूटिंग पार्टी का एजेंट या फिर ऐसा व्यक्ति जो कि पावर ऑफ अटॉर्नी के थ्रू ऑथराइज किया गया है एग्जीक्यूटिंग पार्टी के द्वारा। तो यहाँ पर परचेजर के प्रेजेंस की बात नहीं की गई है, बल्कि जो एग्जीक्यूटिंग पार्टी है उनके प्रेजेंस की बात की गई है और उनकी प्रेजेंस ना होने पर कौन कौन लोग उनको रिप्रेजेंट कर सकते हैं इसके विषय में बोला गया है। यहाँ पर दो हज़ार सोलह का सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट रेलेवेंट है। केस का नाम है Satyapal Anand versus state of M P. इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के प्रोसीजर में यदि कोई इर्रेगुलरिटी आती है तो वो फ्रॉडुलेंट एक्शन नहीं मान ली जाएगी, और ये जो इर्रेगुलरिटी है ये बेईमानी के ऑब्जेक्टिव से की गई है या फिर नहीं, ये एक क्वेश्चन ऑफ फैक्ट है जो कि प्रूव करना पड़ेगा उस पार्टी को जिसने प्रोसीजरल इर्रेगुलरिटी को फ्रॉडुलेंट बताया है। अब देखिए, ये टिपिकल केस है ऐसी चीज का जहां पर लॉ ने ऑलरेडी प्रोवाइड कर रखा है किसी लीगल क्वेश्चन के आंसर को, बट ट्रायल कोर्ट की एक गलती की वजह से मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया और इन्हीं सब चीजों की वजह से हमारे देश में पेंडेंसी बढ़ती ही चली जा रही है। अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट को सिंपल सा यही डिसाइड करना था कि सेक्शन बत्तीस इस केस में एप्लीकेबल होगा कि नहीं। इसके आंसर में कोर्ट ने कहा कि जो दोनों पार्टीज प्रॉपर्टी के ऊपर अपना क्लेम कर रही हैं, उनके पास जो रिस्पेक्टिव sale deed है वो ओरिजिनल अलॉटी के सन के द्वारा एग्जीक्यूट की गई थी और ये चीज डिस्प्यूटेड नहीं है। मतलब अगर आप फ्रॉड का आरोप लगा भी सकते हैं तो सिर्फ जो एग्जीक्यूटिंग पार्टी है इस केस में उसके खिलाफ लगा सकते हैं जिसने दो लोगों को एक ही जमीन बेच दी। लेकिन यदि आप ये कहते हैं कि परचेजर प्रेजेंट नहीं था at the time of registration of his sale deed और इसी ग्राउंड पे हमको परमानेंट इंजंक्शन दे दिया जाए तो ये चीज सही नहीं होगी, क्योंकि section thirty two of registration act के हिसाब से दोनों पार्टीज का प्रेजेंट होना नेसेसरी नहीं है। और इसी चीज को ध्यान में रखते हुए कोर्ट ने अपील को डिसमिस कर दिया। अब सुप्रीम कोर्ट में जो अपील थी वो ओरिजिनल प्लेंटिफ के द्वारा की गई थी, क्योंकि ट्रायल कोर्ट ने तो उनके पक्ष में फैसला सुनाया था, लेकिन हाई कोर्ट ने उनके खिलाफ फैसला सुनाया था और सुप्रीम कोर्ट में भी उनके खिलाफ ही डिसीजन हुआ और उनकी अपील डिसमिस कर दी गई। इसका मतलब फाइनली जो मंचे गौड़ा जी के लीगल ईयर्स थे उनके क्लेम को सही बताया गया। तो ये था हमारा एनालिसिस इस पूरे केस का। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को अपने साथियों के साथ जरूर शेयर करें and please subscribe to our channel. Thank you. जय हिंद।